हम सब चाहते हैं कि सामने वाला इंसान हमारी Value समझे, सामने वाला इंसान समझे कि हम भी Valuable हैं, हमारा भी वर्थ है, हम भी वर्थी हैं, हमारी भी रिस्पेक्ट है। तो हम करना क्या स्टार्ट करें। श्री हरिवंश, आप देख रहे हैं Crazy Philosopher, मैं हूं आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद, और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सामने वाले इंसान को, अपने पार्टनर को अपनी कमी कैसे महसूस कराएं। How to make your partner miss you, how to make your partner miss your value. हम सब चाहते हैं कि सामने वाला इंसान हमारी Value समझे, सामने वाला इंसान समझे कि हम भी Valuable हैं, हमारा भी वर्थ है, हम भी वर्थी हैं, हम भी ऐसे ही नहीं है, हम भी ऐरे गहरे नत्थु खैरे, हम ऐसे नहीं है, हमारी भी Value है, हमारी भी रिस्पेक्ट है। और इस चीज़ को समझा जाए सामने वाले इंसान के द्वारा और हमको प्रायोरिटाइज किया जाए, हमको टाइम दिया जाए, हमें Value दी जाए, हमें रिस्पेक्ट दी जाए। हम सब ये चाहते हैं कहीं ना कहीं अंदर से। लेकिन सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि what is the actual problem, problem है क्या। जैसे टॉपिक है कि सामने वाले इंसान को अपनी कमी कैसे महसूस करवाएं, तो क्या कमी उसके अंदर है कि वो हमारी कमी नहीं समझ रहा है, या असली में वास्तव में कमी हमारे अंदर है। अगर वास्तव में देखा जाए तो कमी हमारे अंदर है कि हम चाहते हैं, हम चाहते हैं, हमारी ये डिजायर है कि सामने वाला इंसान हमें अंडरस्टैंड करे, सामने वाला इंसान हमें Value दे, सामने वाला इंसान हमको टाइम दे, सामने वाला इंसान हमको प्रायोरिटाइज करे। समझ रहे हो, ये एक्चुअल में हमारी कमी है, सामने वाले इंसान की कमी नहीं है। तो सामने वाले इंसान के ऊपर उंगली उठाने की बजाय हम खुद के ऊपर देखना स्टार्ट करें कि क्या सच में हमारे अंदर कोई ऐसी कमी है, क्या हम चाहते हैं कि सामने वाला इंसान हमको वैलिडेट करे। हम खुद को प्रूफ करने के लिए सामने वाले इंसान के थ्रू क्या खुद को, अ, साबित करना चाहते हैं, खुद को प्रूफ करना चाहते हैं कि हमारी Value है, हमारी भी सेल्फ रिस्पेक्ट है, हमारी भी इज्जत है, हम भी ऐसे नहीं है। वास्तव में है क्या चीज? क्योंकि देखो सामने वाला इंसान तो कभी नहीं समझेगा। अगर आप चाहते हो कि सामने वाला इंसान समझे, सामने वाला इंसान महसूस करे आपकी कमी, he is having a different state of mind, you are having a different state of mind. अब उसके मन में क्या चल रहा है that God knows, आप कभी जान ही नहीं सकते। आपके मन में क्या चल रहा है that you know, कोई नहीं जान सकता, सामने वाला इंसान नहीं जान सकता। तो हमको क्या है, हमको उस चीज के ऊपर काम करना है जो चीज हमारे अंदर है, जो चीज हमारे कंट्रोल में है। अब सामने वाले इंसान के कंट्रोल में, अब उसके ऊपर हम डिपेंडेंसी थोड़ी रख सकते हैं। It is completely up to them कि वो हमारी Value अंडरस्टैंड करें, वो हमें रिस्पेक्ट दें नहीं दे। लेकिन हमें अपनी ओर से क्या करना है, हमें अपनी ओर से कभी हमारा ऐसा नेचर नहीं होना चाहिए कि हमारा नेचर डिमांडिंग हो, हम किसी से मांगे या फिर हम किसी के सामने झुकें कि आप हमारी कमी महसूस करो, आप हमें Value दो, आप हमें रिस्पेक्ट दो। अरे देना है दो, नहीं देना है मत दो, राधे श्याम कोई बात नहीं, लेकिन हम आपके सामने अपना हाथ ऐसे फैलाएंगे नहीं कि आप जो है हमारी कमी समझो, आप हमारी Value समझो, आप हमें रिस्पेक्ट दो। हम ऐसे नहीं है, हम भी रिस्पेक्टेड इंसान हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। तो हम करना क्या स्टार्ट करें। अब आपने तो कह दिया जी कि कमी उसके अंदर नहीं है, कमी आपके अंदर है। तो अपनी कमी को कैसे दूर करें?
हम बस हमारी नज़रिए में इतना होना चाहिए कि हम किसी भी चीज़ में कम ना हो, हमारे अंदर सच में कोई कमी ना हो, तो हम खुद के ऊपर वर्कआउट करना स्टार्ट करें, खुद के फिजिकल हेल्थ के ऊपर वर्कआउट करना स्टार्ट करें, खुद की मेंटल हेल्थ के ऊपर वर्कआउट करना स्टार्ट करें, खुद के फाइनेंसेस के ऊपर वर्कआउट करना स्टार्ट करें, खुद की स्पिरिचुअल हेल्थ के ऊपर वर्कआउट करना स्टार्ट करें, खुद के करियर के ऊपर, खुद की फैमिली के ऊपर, हर एक तरीके से we should work on ourselves. जब हम खुद के ऊपर वर्कआउट करना स्टार्ट करते हैं तो हमारे पास ये टाइम नहीं मिलता और एक अपने आप ही एक जो वैलिडेशन है, हम खुद से खुद को वैलिडेट करते हैं कि नहीं जी हमारे अंदर कोई कमी नहीं है, तो हमें किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना कि आप हमारी कमी समझो, आप हमारी Value समझो या फिर आप हमारा वर्थ समझो। बिल्कुल नहीं, हम खुद के ऊपर काम करेंगे हर एक तरीके से। Will get healthier physically, mentally. हम अपने आप को ऐसा बनाएं कि हाँ, अगर सामने वाले इंसान को Value देना होगा तो फिर वो Value देगा। अगर सब कुछ करने के बावजूद अगर आपको लग गया कि नहीं अब कुछ ऐसा लेफ्ट आउट नहीं है मेरे पास करने के लिए, I have done everything in my life, I have tried everything in my life, और मैंने खुद को इतना इंप्रूव कर लिया, मैंने खुद को इतना बेटर बना लिया है, क्लोज टू परफेक्शन, फिर भी सामने वाला इंसान हमारी Value नहीं कर रहा है, फिर भी सामने वाले इंसान को हमारी कमी महसूस नहीं होती, फिर भी सामने वाला इंसान आपको प्रायोरिटाइज नहीं करे, तो फिर समझ जाओ कि he is having a problem with his life, he is having a problem with himself, और she is having a problem with her life, with herself. फिर हमको अपनी ओर से कुछ करने की जरूरत नहीं, फिर हम एज it is अपनी ओर से छोड़ देंगे ऐसे अपने दोनों हाथ खड़े करके। अगर सामने वाले इंसान को समझना है तो समझे, अगर फिर भी सामने वाला इंसान नहीं समझता है तो we need to make a decision about it कि हमको अब करना क्या है हमारी खुद की अपनी लाइफ में। और ये चीज कभी नहीं करनी चाहिए इंसान को कि हम अपने आप को वैलिडेट करें किसी के लिए भी। सामने वाले इंसान से जो है हम उसके व्यूज के थ्रू, वो उसके एक्शंस के थ्रू, उसकी सोच के थ्रू हम अपने आप को वैलिडेट करेंगे, हाँ हम Valuable हैं, अच्छा हम नहीं नहीं हमारी कोई रिस्पेक्ट नहीं है। नहीं, हमको अंदर से पता है, वास्तव में हर एक इंसान को पता होता है कि हमारी क्या Value है, हमारी क्या रिस्पेक्ट है, हम कितने इंपॉर्टेंट हैं। सामने वाले इंसान के व्यूज के थ्रू, उसके ओपिनियंस के through, that will never define you, that doesn't define you. तो आप अपनी ओर से खुद के ऊपर वर्कआउट करना स्टार्ट करें और कभी ऐसा ये कंप्लेनिंग और ये सारी चीजें छोड़ दें। किसी से कुछ बोलने की जरूरत नहीं है कि आप जो है मुझे समझते नहीं, आप हमारी कमी नहीं समझते, ऐसा आप समझते ही नहीं कि मैं आपकी लाइफ में हूँ या फिर मेरा कोई वजूद है, मेरी कोई Value है। आप तो बस ऐसे ही, आपको फर्क ही नहीं पड़ता। आप बस अपनी ओर से वर्कआउट करना स्टार्ट करो, देखना स्टार्ट करो। अगर आपने मन ही मन पूरा देख लिया, पूरा, पूरी स्टोरी आपने देख ली, फिर भी आपको लग रहा है कि नहीं यार मजा नहीं आ रहा है, या फिर ये जो है ना इंसान ये डिसइंटरेस्टेड है, आपको पूरी स्टोरी पता चल गई अंदर तक, समझ रहे हो, बाहर बाहर से नहीं, उसकी लाइफ में क्या है, उसकी सिचुएशंस क्या है, उसका माइंडसेट क्या है, सब कुछ जान के फिर आप समझ में आ गया, एसेंस निकल गया कि नहीं इसको समझ में नहीं आने वाला, तो फिर हम अपनी ओर से एक डिसीजन लें। डिसीजन में देखिए दो ही चीजें आती हैं, या तो हम अपनी ओर से एक्सेप्ट कर लें एज it is कि हाँ ये ऐसा ही है, ये लड़की ऐसी है, ये लड़का ऐसा है। अगर एक्सेप्ट नहीं कर सकते तो फिर हम अपनी ओर से अपना डिसीजन लें, टाटा बाय बाय, राम राम करें, राधे राधे करें। आप बोले कि भैया आप अपनी लाइफ में अपने आप को प्रायोरिटाइज करो, अपने आप को Value दो, अपने आप की रिस्पेक्ट करो, अब मुझे जरूरत नहीं है, समझ रहे हो आप। तो हमको देखने की जरूरत है, हमको अंडरस्टैंड करने की जरूरत है कि कहाँ पे रुकना है, कहाँ पे जो है चलना है, समझ रहे हैं आप। ये हमको पता होना चाहिए कहाँ से निकलना है और कहाँ पे जाना है। इसके हिसाब से हम अपनी ओर से चलना स्टार्ट करें। और कभी हमको भीख मांगने की, कभी हमको हाथ फैलाने की जरूरत नहीं है किसी के सामने कि ऐसा ऐसा है जी, आप समझो, आप समझते नहीं हो, आप समझो, आप रिस्पेक्ट नहीं करते, आप रिस्पेक्ट करो, आप प्रायोरिटाइज करो, you you should make some time for me. नहीं, ये सब फालतू की बातें हैं। जिसको करना होगा वो नेचुरली करेगा, आपको उसको फोर्स नहीं करना पड़ेगा, आपको आर्टिफिशियल ऐसा इंटेलेक्ट नहीं लगाना पड़ेगा कि नहीं ये ऐसे कैसे करे, अच्छा ये ऐसे करे। नहीं, अगर उसको इनिशिएटिव लेना है तो वो अपने आप लेगा, बाय डिफॉल्ट लेगा। नहीं लेना है उस इंसान को, एज इट इज छोड़ दो, खत्म करो, राधे श्याम करो, समझ रहे हो आप। बस इतना ही कहना चाहता था आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको वन ऑन वन गाइड करूं, एक वॉइस कॉल के थ्रू, एक वीडियो कॉल के थ्रू, तो आप पेड प्राइवेट कॉल बुक कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं मेरी टीम को eight two nine zero three four three zero one four पे। Thank you very much for watching this video. Stay connected, stay blessed. प्राणधन Shri Radha Vallabh Lal bless you my friend. जय हिंद, जय भारत।